Hey guys, welcome back to my channel INDIAN HULK BADAL UPRETI. Guys, आज मैं बात करने वाला हूं जो मेरा टॉपिक है आपके क्वेश्चन से रिलेटेड होता है हमेशा। जैसे आपके क्वेश्चन आते हैं उसके हिसाब से मैं जो है वीडियोस बनाता हूँ प्रैक्टिकली। तो गाइस आज का मेरा जो टॉपिक है वो टॉपिक है कि स्टेरॉयड ड्रग्स हम जो यूज़ करते हैं एथलीट, ये कितने टाइम तक चलाना होता है और कौन सी साइकिल कितने टाइम तक चलती है और कैसे यूज़ करना होता है, इसके बारे में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आपको एक बात बोलूँगा कि आपने इसको सब्सक्राइब करना है, क्योंकि सब्सक्राइब करोगे तभी आपको नॉलेज मिलेगा। इस पर एक लाइक बटन है, बेल आइकन है, उसको भी सेट कर दीजिए सो that जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियो होगी आप तक अपडेट हो जाएगी और आपको नॉलेज मिल जाएगी। तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, मेरे पास ये क्वेश्चन इसलिए आते हैं क्योंकि शायद मैंने बहुत सारी videos, I think more than 200 videos मेरी स्टेरॉइड के ऊपर डली हुई हैं। तो ऐसा लगता है कईयों को कि ये शायद स्टेरॉइड के बारे में बताता है तो शायद हमको साइकिल बता देगा, बट मैं किसी भी ड्रग्स, किसी भी स्टेरॉइड को प्रमोट नहीं करता हूं। अगर मैं किसी चीज़ के बारे में बता रहा हूं, सप्लीमेंट या स्टेरॉइड किसी चीज़ के बारे में बता रहा हूं, तो उसका मतलब यह है कि मैं आपको नॉलेज देना चाहता हूं, बट इसका मतलब ये नहीं है कि मैं आपको साइकिल डिजाइन करके दे दूंगा। तो please do not ask me any cycle, I am not promoting any drugs anything. मैं किसी भी ड्रग्स को प्रमोट नहीं करता हूँ। अब आई बात कि कौन सी साइकिल कितने दिन तक चलाई जाती है। Come to the point. Cycle देखिए, अलग-अलग टाइप की साइकिल होती है। बहुत से लोग, बच्चों को ऐसा लगता है कि एक सॉल्ट से या दो सॉल्ट से बॉडी बन जाती है, बट ऐसा नहीं होता। आपको कभी भी जब भी हम लीन गेन करते हैं या गेन मसल करते हैं या फिर बल्क गेन करते हैं तो सब की साइकिल अलग-अलग होती है। कई सॉल्ट ऐसे होते हैं जो बॉडी के अंदर वाटर रिटेन होंगे, आपके बॉडी में बहुत जल्दी बल्क गेन करेंगे। जैसे मैंने पहले भी आर पी सिक्स के ऊपर वीडियो डाली थी, तो वो ऐसा एक ऐसा पेप्टाइड है जो आपकी बॉडी में मसल्स मास को तुरंत मतलब आई मीन आपका वेट एकदम से 4-5 किलो मंथ में 5 किलो तक आपका वेट बढ़ा देता है। तो वो एक ऐसी चीज़ है जो आपकी बॉडी में मसल्स वाटर रिटेन भी करेगा। तो वो गेन आपका 5 किलो अगर एक महीने में बढ़ा रहा है, इसका मतलब आपकी बॉडी में मसल्स वेट नहीं है, वो गेन आपका वाटर भी गेन करेगा बॉडी में। तो कई सॉल्ट ऐसे होते हैं जो वाटर रिटेन करते हैं बॉडी में, एनाबॉलिक में भी ऐसे सॉल्ट हैं कई जो वाटर रिटेन करते हैं बॉडी में, और कई ऐसे सॉल्ट होते हैं जो एकदम से बहुत अच्छा गेन करते हैं, बहुत वाटर रिटेन भी करेंगे तो बल्क गेन करेंगे। और कई ऐसे सॉल्ट होते हैं जो खाली गेन करते हैं, वाटर रिटेन नहीं करते हैं, लीन गेन करेंगे। और कई ऐसे सॉल्ट होते हैं जो सिर्फ बॉडी से फैट को खत्म करते हैं, बॉडी को एकदम सेडेट कर देते हैं, आई मीन बॉडी का जितना भी फैट होगा उसको बिल्कुल एकदम खत्म कर देंगे।
तो हर सॉल्ट का अलग अलग काम होता है। इसके लिए कभी भी जब हम कोई भी हमारा गोल होता है, जब भी जैसे मैं online training देता हूँ तो online training में जितने भी मेरे एथलीट होते हैं उनका एक टारगेट होता है। सपोज चैंपियनशिप आ रही है उनकी, कई बच्चे मेरे पास ऐसे हैं जिससे चैंपियनशिप की तैयारी कर रहे हैं, अभी दिसंबर से चैंपियनशिप स्टार्ट होने वाली है, तो ऐसे कई बच्चे हैं जो दिसंबर के बाद चैंपियनशिप की तैयारी कर रहे हैं, तो उनको अभी से तैयार होना स्टार्ट हो जाएगा। उनका अभी से ऐसा नहीं कि चैंपियनशिप आई उसके एक महीने के पहले आप तैयार होना स्टार्ट हो, नहीं, बॉडी को पहले आपने क्या करना है, बॉडी को पहले से तैयार करके रखना है। कम से कम चार पाँच महीने पहले से तैयारी होती है भैया। बॉडी के अंदर मसल्स मास नहीं होगा, जब आप उसको सेडेट करोगे तो खत्म हो जाएगी। मसल्स मास होना बहुत जरूरी है। जब मसल्स मास बॉडी से खत्म नहीं होगा, अगर मसल्स बॉडी के अंदर है तो जब वाटर बॉडी से निकलेगा तो सिर्फ मसल्स बचेगा, तो दिखाई देगा। अब कई बंदे ऐसे बोलते हैं कि सर मैंने ये साइकिल यूज़ किया था बट मेरी बॉडी तो बिल्कुल एकदम ख़त्म हो गई, बॉडी में कुछ है नहीं। देखिए कई तरीके हैं, अगर आपने गलत चीज़ यूज़ किया तब भी ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर आपकी बॉडी में मसल्स मास नहीं है तब भी आप बहुत जल्दी सेडेड हो जाओगे, क्योंकि मसल्स मास है नहीं, बॉडी में फैट है, फैट खत्म हुआ, आपकी बॉडी सेडेड हो गई, सेडेड हो गई तो मसल्स दिखेगा नहीं, तो ऐसा भी प्रॉब्लम होता है। तो सबसे पहले अपने मसल्स गेन करना होता है। तो लीन मसल गेन ज़्यादातर मैं प्रेफर करता हूँ कि लीन मसल गेन अगर आप करते हो तो उससे आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है चैंपियनशिप के टाइम पे भी। तो चैंपियनशिप की तैयारी पहले से की जाती है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि साइकिल कब तक चलाई जाती है। देखिए अगर आप लीन मसल गेन कर रहे हो, चैंपियनशिप की तैयारी कर रहे हो, तो एटलीस्ट कम से कम जो प्रो लेवल के बंदे हैं वो कम से कम तीन से चार साइकिल मैक्स, क्योंकि वो ब्लास्ट कर रहे हो बॉडी को आप। अगर आप बॉडी को क्रश कर रहे हो, अगर बॉडी को आप क्रश कर रहे हो तो क्रश का जो टाइमिंग पीरियड होता है, जो इंटरनेशनल बॉडी बिल्डर होते हैं, वैसे तो मैं आपको बता दूं वो ग्रोथ हार्मोन्स के साथ साल साल भर में भी इस ट्रैक पर रहते हैं, बट नहीं, आपको इतना लंबा नहीं रहना, कम से कम आपको सिक्स मंथ सेवन मंथ इसके बाद आपको ड्रॉप करना है, फिर आपको कंप्लीटली पीसीटी करनी है, फिर आपने जो है उसके बाद फिर से गेनिंग करनी है स्टार्ट, या फिर आपका जो भी गोल है according to your goal. But अगर आप लीन गेन कर रहे हो तो लीन गेनिंग का टाइमिंग का पीरियड जो होता है मैक्स थ्री मंथ, थ्री मंथ से ज़्यादा बॉडी को स्ट्रेस नहीं देना भाई, आपकी किडनी चली जाएगी, लीवर चला जाएगा, सब कुछ चला जाएगा। बॉडी बिल्डिंग बहुत लंबा गेम है, कंटिन्यू किसी चीज़ को कंटिन्यू नहीं करना। अभी अगर आपका क्रिएटिनिन बढ़ा है या फिर आपका जो है लीवर में कुछ इशूज़ आ रहे हैं तो वो आपको ड्रॉप करने के बाद आपने उसको फिर से डिटॉक्स करके बॉडी को अच्छी तरीके से फिर से उसको रिकवर करना है। कुछ ऐसी चीज़ें, ऐसे कोई कई चीज़ें ऐसे होते हैं जो आपके ऑर्गन को प्रोटेक्ट करते हैं, तो ऐसी चीज़ें चलानी होती हैं जो ऑर्गन को प्रोटेक्ट करें आपके, फिर से आपको रिकवर करके उसी जगह स्टैंड कर दें जहाँ से आपने स्टार्ट किया था। तो जब बॉडी आपकी ठीक होगी तभी आप कुछ कर पाओगे। अब बॉडी में स्ट्रेस उतना ही डालना है जितना कि आपकी बॉडी झेल सके। हर किसी की बॉडी अलग-अलग होती है, बॉडी का टाइप टाइप अलग-अलग होता है। मुझे एक मैसेज अभी कुछ दिन पहले आया था, वो बोलता है कि सर मैं तो हमेशा स्ट्राइक पे ही रहता हूँ, मेरे को तो कभी कुछ आज तक हुआ नहीं। भाई बॉडी के अंदर क्या चल रहा है आपको पता है, बॉडी के अंदर क्या चल रहा है? ऐसे लोग ही जल्दी मरते हैं, ऐसा नहीं करना है। अगर आपको हार्ट बीट बढ़ रही है, आपका सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, ऐसी कुछ दिक्कत हो रही है, तो आपके सिम्टम्स बॉडी के दिखाई देंगे कि आपको ऐसी प्रॉब्लम्स हो रही है, तो आपने इमीडिएटली उसको स्टॉप कर देना है। ऐसा कोई भी काम नहीं करना। और चेक हमेशा हर थ्री मंथ के बाद आपने टेस्ट कराना जरूरी है। जो आपका लीवर, किडनी, हार्ट का टेस्ट कराना बहुत जरूरी है। उससे आपकी बॉडी को जो है पता लगता रहेगा कि अंदर क्या चल रहा है, और according to that you have to be plan. और सबसे बड़ी बात, मैं एथलीट को स्पेशली एक बात बता रहा हूं कि आप विदाउट गाइडेंस के कोई भी सामान यूज़ नहीं कर सकते हो। अगर कोई भी सामान यूज़ करते हो तो डेफिनेटली आपको उसका नुकसान होगा, क्योंकि जिसके पास गाइडेंस है, जिसको पता है, अभी मैं एक्सपीरियंस हूँ, सपोज मैं वर्कआउट कर रहा हूँ या मैं कोई चीज़ ले रहा हूँ, तो मुझे पता है उसके बारे में कि ये कैसे चलाना है, इसके क्या साइड इफेक्ट है, इससे क्या होता है। तो मेरे क्लाइंट मेरे को जब भी कभी बोलते हैं या मेरे बच्चे जब भी मेरे को बोलते हैं कि सर मेरे को ऐसी प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं इमीडिएटली समझ जाता हूँ कि इसने क्या किया होगा, या मुझे पता है इसका क्या है, क्योंकि बॉडी को समझ जाता हूँ मैं। कम से कम 15 से 20 दिन बॉडी समझने में लगता है, तो इतना मैं समझ जाता हूँ कि अब इसको ये दिक्कत हो रही है तो इसका मतलब इसको ये प्रॉब्लम है, तो मैं, क्योंकि वो मुझे हो चुका है वो सब चीज़ें। तो गाइस ये टाइमिंग पीरियड होती है। लीन गेनिंग का टाइमिंग जो होता है, कम से कम अगर 3 महीने पहले से भी आप स्टार्ट कर रहे हो तो धीरे धीरे स्टार्ट करना होता है। और उसमें कई सॉल्ट ऐसे हैं, मैं आपको बता दूं, कई सॉल्ट ऐसे हैं जो लास्ट मोमेंट में चलाए जाते हैं भैया। सॉल्ट आपके लॉन्ग लास्टिक वाले सॉल्ट होते हैं कई, लेकिन कई सॉल्ट ऐसे होते हैं जो शॉर्ट एंड होते हैं, आपको कम टाइम के लिए यूज़ करने होते हैं, मुश्किल से लास्ट के वीक में या फिर 10 दिन पहले या फिर 20 दिन पहले। कई सॉल्ट ऐसे हैं, अगर आपने पहले 3 महीने पहले से आपने स्टार्ट कर दिए, पता लग रहा आपके सर के बाल गायब हो गए, आपके बॉडी में एक्ने हो गए, आपकी हड्डियां खराब हो गई, सब कुछ खराब हो, ऐसे कई बच्चे हैं। रिजल्ट आ रहा है, आपने पहले से स्टार्ट कर दिया, नहीं। कई सॉल्ट ऐसे होते हैं जो नहीं चलाए जाते। तो ये इस चीज़ का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि किसी ने बोला, ट्रेनर ने बोला, आपने उठाया और डाल लिया बॉडी में, ऐसा नहीं है भाई। ये बॉडी है, आपके पास पैसे हैं तो आप ऑडी खरीद सकते हो, बॉडी नहीं खरीद सकते हो। बॉडी बनाने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, पैसा लगाना पड़ेगा, सब कुछ करना पड़ेगा। तो आपने कोई भी चीज़ अच्छा, सबसे बड़ी बात मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, मुझे कई बंदे निगेटिव कमेंट भी करते हैं कि सर ऐसा वैसा जो भी है गलत बात बोलते हैं, शायद मैंने उनकी दुकान बंद करा दी इसलिए निगेटिव कमेंट करते हैं। I don't care about it. अगर जो सच है मैं सच बोलूँगा, उससे मेरा कोई कुछ भी बोले मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता। अगर किसी आपके किसी काम से दूसरे को नुकसान पहुंचता है तो वो काम कभी नहीं करूँगा, करने ना मैं करूँगा ना मैं करने दूंगा, सिंपल सी बात है। कई मार्केट में ऐसे बंदे हैं जो विदाउट रैपर निकाल के सामान जो है बच्चों को देते हैं, रैपर निकाल के। मैं बहुत बड़े बड़े लेवल के बंदों की बात कर रहा हूँ, बहुत बड़े बड़े लेवल पे बैठे हैं, रैपर निकाल के देते हैं, भाई तुम क्या दे रहे हो उसको क्या पता। तो मैं सबसे एक रिक्वेस्ट ये भी करता हूँ कि ट्रेनर ऐसा काम ना करें। आप सिंपल से उसको सॉल्ट बताने में क्या दिक्कत है। मैं online training देता हूँ, मैं खुले में बताता हूँ भाई कि ऐसी चीज़ चलानी है, चीज़ सिंपल सी बात है। आपका नॉलेज आपके साथ है, उसका नॉलेज आपके उसके साथ है। अगर किसी को आपने बता दिया कि भाई डेका चलाना है, टेस्टा चलाना है, भाई उसमें क्या सीख लेगा बंदा? मुझे एक बात बताओ, किसका क्या काम होता है, डेका का काम क्या है, टेस्टा का काम क्या है, टेस्टा होता किस लिए है, आपको ये तो पता है कितने टाइप के टेस्टा होते हैं, आपकी बॉडी में टेस्टा किस, आपको टेस्टा कितना रिक्वायरमेंट है, ये नॉलेज कहाँ से आएगा उसके पास, नहीं आएगा ना। तो आपको दिक-, बताने में क्या दिक्कत है कि क्या सामान चला है।
अगर उसको सॉल्ट का नॉलेज मालूम हो भी जाएगा, सॉल्ट का नाम मालूम हो भी जाएगा, या प्राइस मालूम, या तो आप प्राइस ज़रूरत से ज़्यादा प्राइस ले रहे हो। अब प्राइस ले रहे हो तो सिंपल सी बात है भाई, लो, उसमें क्या दिक्कत है। आप मैं बोलो कि मेरा प्राइस है भाई, मैं इससे नीचे चार्ज कम नहीं करता हूँ, सिंपल सी बात है, मैं इतना चार्ज करता हूँ, बट एटलीस्ट उसके साथ खिलवाड़ तो मत करो। तो गाइस आप लोगों से भी बोल रहा हूँ कि कभी भी कोई अगर ऐसा बंदा आपको मिलता है, बहुत अच्छा बंदा है, बहुत अच्छे लेवल का है, और आपको अगर रैपर निकाल के देता है सामान, बिल्कुल लेने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी परचेस मत करो। ये मैं खुले में बोल रहा हूँ, मेरे पास बहुत सारे ऐसे केसेस आते हैं, गोलियां बना बना के पुड़िया में भर के, व्हाट इज दिस, मजाक चल रहा है क्या ये? बॉडी बिल्डिंग में मजाक चल रहा है क्या? किसी की बॉडी खराब हो जाएगी, कुछ हो जाएगी, who will responsible for that? आप रिस्पॉन्सिबल हो गए क्या अगर किसी को कुछ नुकसान हो गया तो? तो ऐसा काम नहीं करना है, दिस इज वेरी इलीगल, ये बिल्कुल भी अलाउड नहीं है बॉडी बिल्डिंग के अंदर। अगर कोई भी बॉडी बिल्डिंग में ऐसा करता है तो दैट इज टोटली इलीगल, ये किसी को भी अलाउड नहीं है। पैसा कमाने के बहुत सारे तरीके हैं, आप अपने टैलेंट को पहचानो, पैसा कमाने के बहुत तरीके हैं, ऐसे पैसा नहीं कमाया जाता, ये कोई तरीका नहीं है पैसा कमाने का। गलत टॉपिक पर जा रहा हूं मैं, गलत बात को कहां से कहां ले गया हूं, लेकिन इसलिए बोलना जरूरी है क्योंकि मेरे को बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आते हैं और बच्चे बहुत सारे ऐसे परेशान होते हैं, वो बहुत अच्छे अच्छे लेवल के बंदे हैं, उनको ऐसा काम करते हैं। तो गाइस ऐसा काम नहीं करना है। दूसरी बात, सामान या कोई भी चीज़, लीन गेनिंग की साइकिल तीन महीने से ज़्यादा नहीं चलानी है। लीन में lean gaining in the sense, अगर शेडेड आपकी बॉडी हो रही है तीन महीने चार महीने, चार साइकिल से ज़्यादा आपको नहीं चलानी है। बिगनर लेवल पे हो तो दो तीन आपको मैक्स थ्री, तीन से ज़्यादा नहीं चलानी, उसमें आपको स्टॉप करना पड़ेगा। हाँ, एक इंटरनेशनल लेवल का बंदा है या फिर नेशनल लेवल का बंदा है, उसकी बॉडी हैबिचुअल हो जाती है तो वो चार साइकिल पांच साइकिल तक भी ऐड कर लेता है, इवन छः साइकिल भी ऐड कर लेता है। उसकी बॉडी उतना स्ट्रेस झेल सकती है, बट आपकी बॉडी नहीं झेलेगी। हर किसी की बॉडी अलग होती है, कईयों को बिगिनर को ऐसे कई सॉल्ट होते हैं जो बिगिनर को भी नहीं दिए जाते, ऐसे कई सॉल्ट होते हैं जो बिगिनर को दिए ही नहीं जाते, तो उस साइकिल में बिगिनर को वो सॉल्ट ऐड नहीं करना होता है। और गेनिंग का जब चला रहे हो तो गेनिंग डिपेंड करता है कि आप ग्रोथ हार्मोन्स के साथ एनाबॉलिक ले रहे हो या खाली एनाबॉलिक की साइकिल चला रहे हो, वो डिपेंड करता है। ग्रोथ हार्मोन्स एक, जैसे आप अगर ग्रोथ हार्मोन्स एच जी एच वगैरह की बात कर रहा हूँ मैं, ऐसे लेते हैं तो ये पंद्रह बीस दिन के बाद तो बॉडी में रिजल्ट दिखाना स्टार्ट करेगा। तो ये लॉन्ग लास्टिक आप चला सकते हो इसको, आई मीन छः महीने सात महीने भी चला सकते हो, आठ महीने तक चला सकते हो, बट टेस्ट कराना जरूरी है भैया। हर महीने में टेस्ट आपको हर तीन महीने में चार महीने में टेस्ट कराना पड़ेगा, वो आपका जरूरी है क्योंकि बॉडी है तो सब कुछ है, बॉडी नहीं है तो कुछ नहीं है। तो गाइस आई होप आपको मेरी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, क्योंकि मैंने आपको कंप्लीटली इसमें बता दिया कि कौन सी चीज़ आपको एटलीस्ट कोई बंदा चलाए तो आपको पता तो लगे कि कौन सा साइकिल कितने टाइम चलती है। तो मेरा काम है आपको बताना, मैं किसी चीज़ को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, किसी ड्रग्स को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ। ऐसे कई बंदे होंगे जिनको ऐसी प्रॉब्लम्स जिन्होंने फेस की होगी या फिर ऐसे प्रॉब्लम्स उनको आई होंगी। मुझे आपने इसमें ढेर सारे कमेंट करने कि कौन से बंदे को किसने जो है, एटलीस्ट मुझे मालूम तो हो कि बॉडी बिल्डिंग में चल क्या रहा है। आपने इसमें कमेंट करने, ढेर सारे कमेंट करने कि क्या आपके साथ ऐसे इंसिडेंट हुए हैं कि बगैर रैपर निकाल के आपको दे दिया, या फिर आपके ट्रेनर ने आपको ज़बरदस्ती मा-, पैसा बनाने के लिए ऐसा कुछ कर दिया, या फिर ऐसी चीज़ें बता दी, ऐसा कुछ हुआ है तो प्लीज़ इसमें कमेंट ज़रूर करें। इसमें ढेर सारे कमेंट करने हैं और आपने इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है।
और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जाने से पहले आपको इसको सब्सक्राइब करना है, क्योंकि सब्सक्राइब करोगे तभी आपको नॉलेज मिलेगा। सब्सक्राइब करना है, इसमें एक लाइक बटन है, बेल आइकन, उसको सेट कर दीजिए सो दैट जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियो होगी आप तक पहुंच जाएगी। Thank you guys, thanks for watching my video.